कैसे Flashcards गणित में कमजोर छात्रों को एक सेशन में, केवल एक सेशन में जीत के लिए आश्वस्त कर देता है। जी हाँ, अगर आप गणित में कमजोर हैं, केवल एक सेशन करते हैं जो आधे घंटे का होता है, आपके पूरे क्या कहते हैं दिमाग में एक बात छा जाता है कि आप हर हाल में इस बार जीडी के एग्जाम को क्रैक कर देंगे। तो सबसे पहली जो बात है वो है कि Flashcards करता क्या है और कैसे होता है, इन चीजों को थोड़ा समझ लेते हैं। वक्त लगेगा 15-20 मिनट, लेकिन अगर आप जीडी के एग्जाम में इस बार हर हाल में आप क्रैक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखना जरूरी है। एक नई चीज है Flashcards, तो चलिए इसके बारे में बातें करते हैं। तो Flashcards के बारे में जो पहली जो बात हम करेंगे वो क्या है, देखिए वीडियो जो है वो तो जरूरी है, और वीडियो में कैसे पढ़ेंगे, एक एक सवाल को पहले वीडियो का देखेंगे और उसे हल करेंगे, वीडियो को एक साथ नहीं देखेंगे। मतलब वीडियो में पहला सवाल आया, उसका हल किया, कागज पे लिखा, जैसे तैयारी किया जाता है। वीडियो जब हम पूरा देख लेते हैं, वीडियो के सारे सवाल हम सीख लेते हैं, उसके बाद Flashcards का काम आता है। Flashcards क्या करता है, इन चीजों को दिमाग में ऐसे छाप देता है कि जैसे वीडियो के बाद आपने Flashcards का पूरा प्रोक्योर किया, मतलब पूरा सिस्टम को चला दिया, तो आप अगर कमजोर छात्र हैं तो आप भी उन सवालों के ऊपर, जिन सवालों को सीखे हैं, किसी भी तेज तरार छात्र से कम नहीं होते हैं, बल्कि उससे एक कदम आगे आ जाते हैं। तो ये कैसे होता है, इस चीज की पूरी सेशन को आज हम करेंगे और देखेंगे और समझेंगे। तो कहने का मतलब एक ही है, वीडियो जो है गणित के सवाल को कैसे हल करना है यह सिखाता है। Flashcards जो है गणित के सवाल को हल करने की विधि को दिमाग में छाप देता है। देखिए, जो गणित में कमजोर होते हैं वो क्या बोलते हैं, वीडियो तो देख के हम समझ जाते हैं लेकिन बाद में भूल जाते हैं। एक तेज तरार लड़का भूलता नहीं है, एक कमजोर छात्र है वो भूल जाता है। और दूसरा है कि बेसिक चूंकि उसकी कमजोर होता है तो वो कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होता है उसका। बस यही तो दो कारण है। तो Flashcards जो है ये दोनों प्रॉब्लम से निजात दे, दे देता है और किसके लिए कुछ दिनों की जरूरत नहीं होती है। आज आप अगर 20 सवाल सीखते हैं तो 20 सवाल में आप किसी भी तेज तरार छात्र के समकक्ष बन जाते हैं। यही चीज मैं बताने की कोशिश कर।